आसा वरी महला चौथा माई मोरो प्रीतम राम बता वहोरी माई हाँ हार बिन खिन पल रहना सकों जैसे करहल बेलरी जाई माई मोरो प्रीतम राम बता वहोरी माई हाँ हार बिन खिन पल रहना सकों जैसे करहल बेलरी जाई रहाओ हमरा मान बेराग बिरक्त पयो हार दर्सन मीत कहताई जैसे अल कमला बिन रहना सकै तैसे मोहे हार बिन रहन ना जाई राख सरण जगदी सर प्यारे मोहे शरदा पूर हार गुसाई जन नानक कैमान अनांद होत है हार दर्सन निमक दिखाई सहिब कमाल दीन दुनी दे पाधिशा हल्ट पल्ट के रखे राजान राज पानान पान देवान देव उपमा महान दसा पाधिशाईयां दी आत्मक जोत निरंकार दा शबद सरूप भाजर नाजर गुर्देव चवर तक्षत राज दे मालक सिर शाह पाधिशाई तान तान सिरी गुरु गरंच साफ जी दी पावन पवित्तर चरन शरन वे जुड बैठे मेरे सोने साथ गुरु दे प्यारे पुत्रों ते स्यानियों ती ओ गुरु सुरे गुरु प्यारे गुरु रूप पंत खालसा जी कल की तर पाधिशादी बक्षिश कीती ही फते दावाजा बलंद करिये जी वाह गुरु जी का खालसा वाह गुरु जी की फते परम देयाल लाल गरीब निवाज पगतवच्छल दीना नात सत्गुरु सचे पाजशा तानगुरु ग्रेंच साथ जिना दी पावन बाणी दी विचार संगत रूप ओके परवार रूप ओके ये थे आन एकत्तर होए हैं बेंती करां सत्थ संगीयो जदों बाणी नू पढ़ना है बाणी नू विचारना है जदों नाम जपन दा अबियास करना है ते हिर्दे विच केवल एको यतन होए बोतियां चित्राईयां सेनपां त्याग के केवल एको कारज लई यतन शील होना है के मान टेक जावे जे मान टेक गया ते गुर्बानी दे शबद अर्थ पावर्थ सेथ सुबाय रिदे विच टेक जानगे पावे कोई कीरतनी आपए कीरतन करे पावे कोई विचारवान पए गुर्बद ली विचार करे पर जदो तक मेरा मन नहीं न टेक आ तो तक मेरे जीवन विज कोई असर नहीं होना सो गुरू सुआ रहे हो जे राल बैठे हैं ते एक यतन ए भी करना है के एस समयनू सफल करना एक होंदा है टाइम पास करना माफ करना टाइम ता पशू पंच्छी भी पास कर रहे है खाना, पीना, हसना, सौना विसर गया है मरना ये एक पशू दी परवर्ती है पंच्छी दी परवर्ती है असा समयनू केवल पास नहीं करना सगों संगत विच आके समयनू सफल भी करना सो साद्गुर सचे पारशा दी पावन बानी दे एस पवित्तर शवद दी विचार जो आसा वरी राग दे विच साद्गुरा ने तांसिर कुर रामदा सचे पारशा जी ने ए पावन शवद गुरु दे कीरतनिया नू आसा वरी राग दे सोलमे कर दे विच गायन करना हुकम कीता है जित्हों इस शुरू है ना रामबो है राग आसा वरी कार सोलमा बोत यह संगता नू ए जानकारीता है के साथ गुरू सिरी गुरू ग्रंसाव दे विच सचे पारशा जी ने एकती राग गांदी वरतों कीती है बोते एवी जान दे ने के केवल एकती राग ने इना एकती राग दे नाल साथ गुरा ने एकती मिश्रत राग गांदी वरतों में कीती वाक वाक रागान उरला के शबत गायन कीते ने पर जेड़ा एक कार लफज है ये जेड़े संगीत दे विद्वान ने जेड़े संगीत वेचे रुची रख देने ये पली पांधे जान देने तांसिरी गुरु ग्रण साब दे वेचे सतारा कारवरते ने तुसी गुरु गुर्ण साब दे सिरूब दे वेच कार सतारवा दे पड़ोगे कार अठारवा किते भी अंकत नहीं सो साथ गुरु सिरी गुरु रामदास जी दे पावन बचन आसा वरी महला चौथा दे पावन सिरले खेट तांसिरी गुरु गुर्ण साब जी दे पावन पवित्तर तिन सो उनत्तर आंगते सुबाह मान ने इत्थे के प्रेम परी बेंती करा कई वेरासी कह देने आ के गुरु गुर्ण साब दा फलाना पेज फलाना पन्न नहीं प्यारे हो पन्ने किताबां दे होया कर दे पेज बुक्स दे होया कर दे गुरु गुर्ण साब दी हाजर नाजर गुर्णानक दा सरूपने हाजर नाजर दस पात शायां दी कला गुरु गुर्ण साब जी दे विच वर्त रही है साथ गुरु जी प्रमेश्वर दा शबद सरूपने जे प्रमेश्वर नू लबण है न कि ते खबे सचे पटकन दी लोड नी तक्के खान दी लोड नी बाबा जी दा बचन रोज पड़ दे ओ जो प्रब को मिलबो चहे खोज शबद में ले राबदा एड्रेस जे जे एड्रेस मिल जाए बंदे नू लबणा सोखा है ते साथगुरान ने राबदा एड्रेस जेता है भी जे राबदी पाल कर रहे हो पटको नहीं एड्रेस तक पोँच जाओ रब मिल पेगा एड्रेस किये खोज शबद में ले सो साथगुरान दा एड्रेस जे जो पावन सरूप है गुरु गरंज साथ जी दा एड्रेस पेज नहीं पन्ने नहीं हाजर नाजर गुर्णानक साथ ने हाजर नाजर गुरु गोविन सिंग साथ ने ते सरीर दे अंग होंदे ने पेज नहीं होंदे सो असा के लफ़ज वरतना है इस सतकार एक गुरू दा कि तांसिरी गुरू ग्रहन साथ जी दे पवित्तर तिन सो उनटर अंग ते सुबाए मान मैं बेंती करां तुसी पेद कहले या पन्ना कहले या मेरे गुरू नुको फरक नहीं पहना उते वड़े तो वड़े पर सिख ने गुरू दे ले उच्चे तो उच्चा लफ़ज बरतना है सुच्चे तो सुच्चा लफ़ज बरतना है साथ गुरू वड़ा करसला ही ये जिस विच वड़ियां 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 जिड़ा इनिया जिनना तु बाणी ना सतकार करेंगा ओस तो कई गुणा बाणी जगत विच तेरा सतकार कराएगी So तानसेरी गरूरु राम दा सीधे ए पावन बचन जिननादी आज विचार आपने यतन करना है जिदों गुरु के दरबार विच आउना है ना तास जिंदगी यह यतन करें वो बड़ा काम आएगा केवल आज नहीं जदों वी जगत विच जियोंदेयां संगत विच आउनदा समा मिलें कोई कीरतनियां कीरतन करें कोई परचारक कथा करें तुसी कार बैठेयां सहज पाठ करो जदों तुसी बानी पढ़नी है बानी सुननी है एक यतन जरूर करना है कि आपने पावना दी डैरी खोल लानी है पावना दी डैरी हुंदी है अंदरों आपने जिल्दियां गहराईयां में जो अरदास करनी साथ गुरू जो मेरे बचन करनी पहे ने जो तुसां तर्स करके ए बचन मेरी रसना तो पढ़ाए ने बाबा जी सदा लई मेरे हिर्दे में विच वस जाए पावना नी डैरी खोड लिया करो ते शर्दा दी कलमना लिख लिया करो जे किसे कागज दिकोगा लिखोगे समा पाके और मिट जाएगी कागज मेला हो जाएगा कागज गल जाएगा फट जाएगा लेकिन जो पावना दी डैरी ते लिखोगे ना शर्दा दी कलम नाल और सारी जिन्दगी तो आड़े नाल निबेगा सो गुरू स्वारेो साथ गुरू चौथे पादशा सानू इना पावन बचना दे रहें की उपदेश बक्षिश कर रहें ने आओ सर्वन करिये जी माई मोरो प्रीतम राम बतावो होरी माई हुन जदो एपंक्ती पढ़नी है न ते व्याकरण दी शुद्धी दा त्यान रखने है के असी अर्द बिसराम किते लाउने है बेंती करा जे सानू व्याकरण दी शुद्धी अनुसार बाणी पढ़न दी जाचा आगई न मैं गुरु गरंद साब दे चर्णा सदका एक बेंती कर दे हैं असी परसेंट बाणी दे अर्थ है तो अनुस है जिस सुबाई समझ आ जानगे उन्हें के में पढ़ना है माई लफज दे अर्थ बिस्राम लवना है माई लफज दे दो अर्थ ने अग्गे विचार कर दे है अर्थ बिस्राम लवना है माई है माई है माता ये थे जब पाव अर्थ लबांगे कुछ और ने शबद अर्थ ने माई दा पाव है माता मदर ओ मदर हे मेरी ये माए ते पावर्थ की ने अज़री गुरू रूप संगते ना ये भी साड़ी माई बाप है असी अत्यात्म मारग ते टुरदेयां ऐस संगत दे अगे अरदास करनी है जोद्री करनी है हे गुरू की साथ संगत हे रब ते मारग ते तुरूण वाले ओ जिन्ना ने तो अड़ले विच्छों रब लब ले आ हे सथ संगी ओ होने ते तीज़े अरद बड़े कमाल देने माई हे मेरे परमातमा हे मेरे रब जी मेरे परमेशवर जी क्योंके रब भी साड़ा माई बाप है यह हुन साड़े दे डेपेंड करता है भी साड़ी आवाज किनी गहराई विचो निकल रही है हिर्दे दी जिनी गहराई दे विचो तुसी जोदरी करोगे अरदास करोगे उन्ही छेती गुरू दे चर्णा विच परवान होईगी शबद अर्थने माता पाव अर्थने गुरू की संगत गुरू दा रूप परमात्मा दा सरूप यह थे माई ते अर्थ भी स्राम लावना है पाई एक मुमेट वास्ते रुकना है ता जो असी राबनों समोदन कर रहे है माई मौरो परितम राम बतावो हो री माई गुरू रूप साथ संगत जी असी सारे ओस सोने राबदे मारगते तुरे हुए है असी सारे राबदे तुंडा हुआ लफज बड़ा प्यारा जे पुरातन सिंग एस लफज नू बरतिया कर दे सन आज कल दे बच्यानू ते एस लफज अर्थी नहीं पता राब दे तुंडा हुआ जेड़े राब नू तुंड रहे ने जेड़े परमातमा दी पाल विच ने असी सारे ओस मारग दे पांदी है कोई मंजल दे नेड़े है कोई मंजल तो दूर है कोई अधवाटे विच थै तुरे तो सारे राब दे मारग दे हो या ना कोई पहुंच गया है कोई मंजल तो दूर है पर एक बेंती करा जेड़ा राब दे मारग दे टूर पया एक दिन मंजल दे जरूर पहुंचेगा बाद किसमत तांओ ने जेड़े अजे करो तुरे ही ने जेड़े केवल गल्लांदे विच खचतो ये ने आ कर दे हो ओ कर दे हो जेड़े मंजल दे ही ने अजे कदम ही नी पुटे आ उक्के में पुंचन गे जे तो अड़े विच्चों को पांच बाणियां दा नितनेमी बैठा है को सुखमनी साब पढ़न वाला सहज पाठ करन वाला बैठा है दास ओस गुरू प्यारे दी चरन तूरी पाल दा ताजे मैंनू वी ओस गुर्सिख दी चरन तूरी मस्तक ते लाउन दा मौका मिले मेरे वी पाग बनन पर कदे नितनेम करन दा मान ना करन के मैं पांच बाणियां नितनेम कीता है मेरा गवांडी ते दस वज़े तक सुता रहन दा मेरा पराते कदे बाणी पड़दा नी मैं ता रोज नितनेम करना यह मान ना करे ओ जे किसे ने अज मान बना ले ना बड़ी डूंगी गल जे विचार करना जे किसे ने अज मान बना ले ले के मैं कल तो जबजी सावदा पाठ करना अजे कीता नहीं अजे केवल मन बनाया है साथ संगजी साड़े लई ओवी सतकारी हो गए शुकर मनता बना ले आना बस लोड है केवल मन बनाऊने बाकी गुरू आप बांफ़डेगा अपने आपनों प्रिपेर करो अमरत वेले उठना, नाम जपना क्योंकि जीवन विच नाम जपना इस साथ तो उत्तम खेड़ है एक बड़ा बड़ा सवाल है कई पुछते ने के बानी वद पढ़या करिए के नाम वद जपया करिए और गुरू सुआरे हो बानी पढ़ के ही दा तो अनू नाम जपन दी प्रेरना मिलेगी बानी पढ़ोगे ताहीं पता लगेगा प्रब का सिमरन सबते उचा प्रब का सिमरन उद्रे मूचा बानी पढ़या ही पता लगेगा ना नाम के तारे सगले जंत नाम के तारे खंड ब्रेमंड नाम के तारे सिमरत बेद पुरान नाम के तारे सुनन ग्यान तयान नाम के तारे अगास पताल नाम के तारे सगल अकार बाणी पड़ें ही नाम दी महानता दे बारे समझ आएगी ते बाणी पड़ें ही नाम जपन दा चित करेगा ते एक और बेंती करा नाम जब दे हां जब दे हां जीवन दे वेचे एक दिन उत्तम पदवीनु प्रापत कर जाओ गया साथगुरा नेता बानी दे वेचे सपाश्ट तोर दे हुकम का देता कोई चोईस नहीं दिती देर इस नो अधर चोईस बाबा जी कहें दे केवल नाम जब रे प्राणी छोड़ो मन के परमा केवल दा मतलब है आउनली वन और आउनली नफिंग ऐल्स केवल नाम जब दे है के नाम जब दे नाल ही जीवन पदवी प्रापत होनी है ते एक अल समझ के थो हूँ आई बानी पढ़के सो बाणी पड़नां ही उनना ही लाजमी है जिनना नाम जब नात एक गुजे दे नाल समझ दथ ने सो पई नाम ही जपएा करिए बानी भी पड़एा करिए ते बानी दे उत्तम विचारनु रिदे तारन करन्दा भी यतन करिए साथगुर्दीन देयाल है पाई करण कारण समराथ बाणी पढ़ देयां अंदरो पकार परगटो वे यह नहीं भई हुना सी कड़ी वे के दास मिंडी जबदी सावदा पाठ करना नितने वजो पाठ करो मुबारक है पर कदे बाणी पढ़ देयां राबनल गलावी कीता करो यह किता हुन्दा सोदर पढ़ रहे हैं तूं करता सचयार मेंडा साई जो तो पहवै सोई थी सी जो तो दें सोई हों पाई मुबारक पढ़ो कदे राबनल गलावी कीती हैं जो सोदर पढ़ देया आज जदो शंद्या समय सोदर ना जाब कर रहा ना अज गल्लां करे हो जदो पड़ो गे ना तूं करता सचेहार मेंडा साई जो तो पावा है सोई थी सी जो तू दें सोई हो पाई तूं कौने किसे गौणडी ना नी गल कर रहे किसे फैमिली मेंबर ना गल नी कर रहे तूं करता किदे ना गल कर रहे है रब दे ना ले परमात्मा परमेशोर रब जी वाई ग्रू जी खुदा जी तूसी मेरे जीवन दी काड़त कड़ी ये तूसी एस संसार नो पैदा कीता है क्योंकि तूसी सिर्जना आरो तू करता तू करण वाला है यू आर दा क्रियेटर सचे आर तू साचदा सरूप है मेंडा साई राब ना गलां करे हो मैं दावे नाल कहना दास मेंट पंदरा मेंट तू आड़ी अखांदे विचों अथरू नहीं ये रुकने करते प्रैक्टिकल करके देखे हो सोदर पढ़ना हो रहे सोदर दा रास लेना हो रहे ये किते होंदा पढ़ दे हैं पांच प्रमान पांच परधान पंचे पामान दर गहमान पंचे सो हैं दर राजान पंचा का गुर एक तेहान ये पढ़ गए जीवन भीद गया पढ़ दे पे हैं पढ़ी जाने हैं पढ़ी जाने हैं आज जदो जब्दी साब पढ़ो ना ते उजड़ा एक तेहान है ना उन्हों अंदर लाएओ पंचा का गुर ये एक तेहान अंदर जोड़े और मन आज तो तकरीबन वी साल पहला दिली सुखमनी साब दी लड़ी वार कथा यमना पार इलाकियां वेच उन्हाने रोज वाखवाक विद्वानानू सद्णा एक अस्पदी दी विचार दास दी जदो हाजरी सी पंद्रवी अस्पदी दी विचार सी ते प्रबंद कैन लगे पाई साब जी तुसी थमा थोड़ा वदलाऊना है संगत प्यार कर दी वैसे रोज एक कंटा कता हूं दी आज तुसी पौने दो कंटे कता करनी साच जानना जदो पड़े हैं ना पंद्रवास लोग सरब कलापर पूर प्रब बिर्था जानन हार जांके सिमन उद्रिया नानक तिस बले हार अगों की पढ़ देओ अस्ट पदी तूटी गंडन हार गोपाल एज जदो पंक्ती पढ़ी अंदर वेराग आ गया वीज साल पुराणा जिकर कर रहे हैं संगता दे नाल एक बचन हो गया पाई पढ़ देता रोजा टूटी गंडन हार गोपाल सरब जीया आपे पृत पाल मैं बेंती किती संगत नू के हुन जदो कल सुखमनी साब पढ़ांगे न ते जदो पढ़ो ना टूटी ते गुटका बंद करके उची सुची थांते रख देना ए तुसी भी प्रैक्टिकल करके वेख्यो जदो पढ़ो ना टूटी अजे गंडन हार नी पढ़ना गुटका उची सुची थांते रख देना चौंकडा मार लो दे नेतर कर लो बंग आपने नाल गलां करो कैना दे बड़ा सोख है तूटी गांडन हार गोपाल ओ परमातमा गोपाल रब वाहिगरू परमेश्वर ओ तूटियां गंड दा क्योंकि ओदा सुबाई तूटियां गंडन दा पर अज आपने आपने नाल गलां करेओ किते मेरी भी रब दे नाल टुटी था नहीं करते गलां करके वेख्यो एक खोज करन दा मोका मिलिया ते उते मैं संगत नों बेंती कीती मैं क्या जदों आपने आप तो पुछोगे ना केड़ा कारण है के मेरी भी रब नाल टुट गई है केड़ा कारण है वट इस दा कॉज बहाइंड इट ते एक सो अठाई कारण मैंनों लबे जी रब नालों टुटन दे समा नहीं मैं उस पासे जावा देर आर 128 रीजन्स ते मैं संगत नूँ बेंती कीती मैं काज़े एक कारण ते वी एक कंटा बोले आ जावे न ते 108 कंटे चाही देने केड़ टूटी लफ़स दी व्याख्या करदे वास्ते तुसी कहन देओ भी एक कंटे वे चे पूरी अस्पदी दी व्याख्या होए केवल टूटी लफज दी व्याख्या करन वास्ते एक सो अठाई कंटे चाहिए देने गंड़न हार दी पढ़ाई का बात दी है न सो पाई ये जो बाणी है ये पढ़देया सुर्थ विच टिकाउनी है ते सुर्थ विच टांटे काउंगे जदो बाणी शुद पढ़न दी जा चाहेगी व्याकरन दी शुद दी अनुसार सेरियां बेरियां दा मतरामा दा ते आन रखके अर्द बिसरां दा ते आन रखके जदो बाणी नू पढ़ागे फिर आपने आप नालवी गलां होनगी यां कदे पढ़या ते साच जानना और केवल दुनियावी नजर विजदा आएगा पर यसी गुर्गरान सावदा अकांड पाट कीता है पर अंदर पामे अजे तक असी एक कवडी मुल जिन्ना में कोई अर्थ नहीं समझ सके बेंती करा बानी दे अर्थ बड़े डूंगे ने जदों कदे मौका मिले न करदे विच अकांड पाट सब रखो आप करो बहुती चंगी गाल है जे पाइसाब पाट कर रहे ने ते असी केवल आए गए दी सेवाज लगे यां लोकान उचा पाणी पिला रहे हैं वो होर भी कर लेंगे जे ग्रह दे विच करदा मालक आया न पढ़ दे आना मन चाओ पया प्रब आगम सुनेया हर मंगल गाओ सकी ग्रह मंदर बनेया जे करदे विच आज मालक ने आप चरन पाए ने साथगरू गुरू ग्रंद साथ आप प्रकाश मान ओए ने आप जलवागार ओए ने ते असी दुनियावी लोगां दी खुशी लेंड दी खातर के विल चाप आणी अच रुजे पया जे पाईसा पाट कर रहे ने ते चाओर साथ फ़ड के ना कारदे परवार दे मेंबरा दी दो-दो गंडे दी लाओ डियूडी नाले पाट सुनो नाले हाजर नाजर जान के गुर्णान के असरूब जान के गुरू गरंद साथ नू चाओर साथ दी सेवा करो वेखो के में पर सन्दा मिल दी गुरू दी असी दा बाबा जी नू कमरेज प्रकाश मान करके ते फिर तीजे दीनी अंदर वड़ने यां जदों स्लोक मला नौमा दे पाट शुरू होंदे ने असी खुशी नहीं लाए सकते क्योंके असी गुरू नू समझे ही नी साथ गुरू दीन दे आल के ते सानू सेवा करन्दा चार्च बख्ष दे नू सेवा उंदी की एक बख्रा टॉपिक है फिर कदे लावागे इस पासे विचार आज मेरे साथ गुरू सीरी कुर रामदा सी बचन करके समझाओं देने माई मोरो प्रीतम राम बतावो रीमाई हाओं हर बिन खिन पल रहना सकाओं जैसे करहल बेल रिजाई रहाओ समुचे शबद दा सेंट्रल आइडिया समुचे शबद दा तत सार रहाओ दी पंक्ती विच लुक्या होंदा है रहाओ दा मतलब होंदा है पाउज एक मोमेंट वस्ते ठेरो रुको विचारो समुचे शबद दी खुशबो रहाओ दी पंक्ती विचों पर गटोईगी सो जो विद्वान पुरुष ने और गुर्शबद दी विचार अरंब करन समें रहाओ दी पंक्ती नो सेंट्रल आइडिया बना के विचार अरंब कर देने ते कुदर्ती एस शबद दी पहली पंक्ती विची रहाओ दी विचार आगई साथ गुरु समझावना की चाउं देने उपदेश की दे रहे ने के गुरु देगे पुकार करिए जोद्ड़ी करिए अरदास करिए बेनती करिए सचे पादिशाह मैनो ओस सोने रवदा मिलाब के में होवे किर्पा करके समझावना करो ना तुसी ता समरत हो मैं मुरख की के तक बात है कोट परादी तरेया रे गुर्णानक जिन सुने आपे खेया से फिर गर्भास ना परेया रे तुसी समरत हो तुसी किर्पा करके मेरी बाँ फड़ो ना मैनो ओस मारगते तोरना करो